नमस्ते, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Becozinc Capsule के बारे में कि ये कैप्सूल क्या है, ये किस काम आता है, इसको कैसे यूज़ किया जाता है, इसको यूज़ करने से क्या फ़ायदा मिलता है और इसका क्या साइड इफ़ेक्ट है। तो अगर आप इन सभी जानकारियों को अच्छे से जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Becozinc Capsule आपके शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी को पूरा करता है और आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। ये कैप्सूल आपके बॉडी में विटामिन्स की मात्रा को बनाए रखने में हेल्प करता है। अगर आपकी अनयूजुअल डाइट और अनहेल्दी डाइट है तो ये कैप्सूल आपको आपकी डाइट मेंटेन रखने में हेल्प करता है। ये दवाई बूढ़ों लोगों और डायबिटिक वाले लोगों के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है और साथ ही साथ उनके लिए भी फ़ायदेमंद है जो कि किसी सर्जरी से रिकवर कर रहे हैं। यह दवाई आपके शरीर में नए हेल्दी सेल्स की ग्रोथ में हेल्प करती है। इसके अंदर Zinc है जो कि आपकी ग्रोथ और डेवलपमेंट में हेल्प करता है और आपको एक स्ट्रॉन्ग immune system देता है। अब बात करते हैं कि इसे किस तरह यूज़ करना चाहिए। आपको इसकी एक कैप्सूल दिन में एक बार लेनी चाहिए या फिर जिस तरह आपका डॉक्टर आपको सजेस्ट किए हैं उस तरह से लें। आप ये कैप्सूल खाना खाने के बाद और खाना खाने के साथ भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं इससे आपको क्या फ़ायदा मिलता है। इसके अंदर विटामिन बी के सभी प्रकार हैं जो कि हमारे शरीर में एनर्जी को बनाए रखने में हेल्प करते हैं। इसमें Vitamin C है जो कि बोन्स, कार्टिलेज, ब्लड वेसल्स और स्किन को अच्छा रखने में हेल्प करता है। इसके अलावा इस कैप्सूल में कैल्शियम भी है जो कि हमारे बोन्स को स्ट्रॉन्ग रखता है। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। इसके साइड इफ़ेक्ट में जी मचलना, एलर्जी रिएक्शन होना, ब्लोटिंग होना और डिप्रेशन होना। अगर आपको इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। अगर आपको लीवर या किडनी की कोई प्रॉब्लम है तो आप यह दवाई लेने से पहले एक बार डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। इसे यूज़ करने से पहले इसके लेवल को अच्छी तरह से पढ़ लें। अगर इसके प्राइस की बात करें तो इसकी 30 कैप्सूल की वन स्ट्रिप आपको अड़तालीस रुपये से लेकर छप्पन रुपये तक मिल जाएगी। तो बस इतना ही। तो अगर आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.